Hi everyone, UPSC CSE pro में आपका स्वागत है। हम बात कर रहे हैं भारत दर्शन की श्रृंखला में राजस्थान के बारे में। राजस्थान, जैसे कि कल की क्लास में हमने देखा था कि उत्तर प्रदेश भारत का सबसे अधिक जनसंख्या वाला राज्य है, प्रदेश है, तो राजस्थान भारत का सबसे बड़ा प्रदेश है। जब 2000 में छत्तीसगढ़ मध्य प्रदेश से अलग हुआ तब पहली रैंक पर मध्य प्रदेश होता था, फिर राजस्थान का नंबर आ गया। आइए जानने की कोशिश करते हैं कि इस पूरे राज्य के बारे में कौन से बिंदु हमारे लिए बहुत ही महत्वपूर्ण हैं। भारत दर्शन की श्रृंखला में सभी का स्वागत है। सबसे पहले MKLIVE refer code आप लोगों को अब पूरी तरह से अवगत हो चुका है, आप अधिकतम डिस्काउंट के लिए इसका उपयोग कर सकते हैं। एकलव्य सीरीज हम लेकर आ रहे हैं 7 दिसंबर से, अद्भुत श्रृंखला जिसका लक्ष्य है 2021, 22, 23, 24 के विद्यार्थियों का फाउंडेशन मजबूत करना। Special classes with MKLIVE refer code 7 से लेकर 30 दिसंबर तक स्पेशल श्रृंखला होगी। निबंध, कॉम्प्रेहेंशन, एथिक्स, किसमें कितना है दम, और रीजनिंग की कक्षाओं का ये टाइम शेड्यूल 2:30 बजे कक्षा रहेगी, इसे मिस मत करिएगा। और आप कहीं पर भी Subscription लेते समय MKLIVE refer code use कर सकते हैं। भारत दर्शन की इस एपिसोड में हम बात कर रहे हैं राजस्थान की। जी हां, इस राज्य को कभी राजपुताना नाम भी दिया जाता था। इसके भी कई प्रकार के नामकरण रहे हैं। भौतिक वर्गीकरण में जो पश्चिमी भाग है वो पूरी तरह से हम कहेंगे कि मरुस्थलीय मैदान कहलाता है। फिर अरावली जैसी पर्वत श्रृंखला भी है, और फिर हम कहेंगे कि पूर्वी भाग पर नदी वाला जो मैदानी भाग है वो मिलता है। अगर हम बात करें तो राजस्थान का पुराना नाम है राजपुताना, वर्तमान नाम 30 मार्च उन्नीस सौ उनचास से दिया गया। इसका अक्षांश विस्तार 23 डिग्री 3 मिनट से लेकर 30 डिग्री 12 मिनट उत्तरी अक्षांश में, और जो देशांतरीय विस्तार है 69 डिग्री से लेकर 69 डिग्री 30 मिनट से लेकर 78 डिग्री 17 मिनट पूर्वी देशांतर पर। तो हम कहेंगे कि यहां पर लगभग 7 डिग्री के आसपास अक्षांशीय विस्तार है, पर वही 9 डिग्री के आसपास देशांतरीय विस्तार है। चौड़ाई आपको हो सकता है ज्यादा मिलेगी। पूर्व से पश्चिम 869 किलोमीटर और उत्तर से दक्षिण 826 किलोमीटर लंबाई और चौड़ाई की बात करें तो तीन लाख बयालीस हजार दो सौ उनतालीस वर्ग किलोमीटर के साथ देश का सबसे बड़ा राज्य है।
देश का सबसे बड़ा राज्य, सबसे बड़ा जिला इसमें जैसलमेर है। इसमें शायद ही किसी को कोई डाउट होगा। सबसे बड़ा जिला है जैसलमेर, जहां पर सबसे देरी से मानसून पहुंचता भी है और सबसे पहले मानसून लौटता भी है। सबसे छोटा जिला है धौलपुर, सबसे छोटा जिला है धौलपुर, धौलपुर सबसे छोटा जिला है। वैसे हो सकता है कि अगर हम बात करें छोटे जिले के रूप में तो यहां पर डाटा बदल सकते हैं, क्योंकि कई बार जिले कई बार विभाजित होकर नए जिलों का उदय होता रहता है। राजस्थान के पड़ोसी राज्य में है, ऊपर आप देखेंगे पंजाब, फिर हरियाणा, फिर उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश और गुजरात। पड़ोसी देश जो राजस्थान के साथ सीमा लगती है पाकिस्तान, राजस्थान के पड़ोस में जो देश की सीमा लगती है वो पाकिस्तान। डेंसिटी घनत्व 200 प्रति वर्ग किलोमीटर, 7 करोड़ की आबादी, जनसंख्या की दृष्टि से देश में सातवां स्थान है। सबसे अधिक जनसंख्या जयपुर की और सबसे कम जनसंख्या सबसे बड़े जिले जैसलमेर की है, क्योंकि वहां पर परिस्थितियां भौगोलिक बिल्कुल भी अनुकूल नहीं है। पुरुषों की जनसंख्या 3 करोड़ 55 लाख, महिलाओं की जनसंख्या 3 करोड़ 29 लाख, ग्रामीण जनसंख्या 5 करोड़ 15 लाख और शहरी जनसंख्या 1 करोड़ 70 लाख के आसपास। कुल जिले 33 हैं, तहसीलें 244, लोकसभा सदस्य 25, राज्यसभा सदस्य 10 और विधानसभा सदस्य 200 हैं। 33 जिले, 244 तहसीलें, 25 लोकसभा सदस्य, 10 राज्यसभा सदस्य और विधानसभा सदस्य 200 हैं। साक्षरता दर के मामले में भारत की तुलना में साक्षरता बहुत कम है, 66.1%। पुरुषों की साक्षरता तो भी ठीक है, 79.02%, लेकिन महिलाओं की साक्षरता के मामले में बहुत ही खराब प्रदर्शन है, 52.01%। सबसे ज्यादा साक्षरता कोटा की है, वैसे वो कोचिंग हब के रूप में जाना जाता है। न्यूनतम साक्षरता जालोर की है। लिंग अनुपात 928, 928। पहले मुख्यमंत्री हीरालाल शास्त्री थे, पहले मुख्यमंत्री हीरालाल शास्त्री और प्रथम राज्यपाल गुरुमुख निहाल सिंह, पहले राज्यपाल गुरुमुख निहाल सिंह थे। वर्तमान राज्यपाल कलराज मिश्र हैं और मुख्यमंत्री अशोक गहलोत हैं।
राजकीय वृक्ष खेजड़ी, खेजड़ी के पेड़ों को काटने पर आप लोगों को पता होगा कि यहां पर जैसे कि पेड़ों को चिपकने वाला चिपको आंदोलन आपने देखा होगा, वो यही खेजड़ी आंदोलन से ही प्रेरित था। खेजड़ी, और राजा ने सच में लोगों को काट दिया था। इस पेड़ को बचाने के लिए लोगों ने अपनी जान दी थी। राजकीय वृक्ष रोहिड़ा है, रोहिड़ा। यहाँ का जो राजकीय पक्षी है गोडावन है, जिसे ग्रेट इंडियन बस्टर्ड कहते हैं। यही है ग्रेट इंडियन बस्टर्ड, जिसे गोडावन भी कहा जाता है। राजकीय पशु दो हैं, एक चिंकारा भी है और ऊंट भी है। तो राजकीय पशु चिंकारा और ऊंट दो दो राजकीय पशु हैं। राजकीय खेल बास्केटबॉल है, और मुझे भी शायद इसी श्रृंखला में पता चला कि राजस्थान का राजकीय खेल बास्केटबॉल है। राजकीय लोक नृत्य घूमर है, जो कि यहां पर बहुत प्रचलित है। राजकीय लोक नृत्य केसरिया बालम आओनी पधारो मारे देश, यहाँ का जो लोक गीत है राजकीय, जिसे राज्य के द्वारा मान्यता प्राप्त है, केसरिया बालम आओनी पधारो मारे देश। राजस्थान की आंतरिक प्रवाह की नदियां, मतलब जो किसी सागर से नहीं मिलती, लूनी, लूनी दलदल में खत्म हो जाती है कच्छ के रन में। घग्गर, कांतली, कांकणी, घग्गर घाघरा अलग है। कांकणी, साबी, मेंथा, रूपनगढ़, रूपारेल, सागरमती। राजस्थान की अरब सागर में गिरने वाली नदियां हैं माही, सोम, जाखम, साबरमती। सागरमती अलग है, साबरमती अलग है। पश्चिमी बनास, सुकड़ी, जवाई, जोजड़ी, मिठड़ी। तो माही, सोम, जाखम, साबरमती, पश्चिमी बनास, सुकड़ी, जवाई, जोजड़ी, मिठड़ी। राजस्थान की बंगाल की खाड़ी, अब आप कहेंगे सर बंगाल की खाड़ी में कैसे गिरती? बंगाल की खाड़ी में नहीं गिरती, वो यमुना में मिल जाएगी, गंगा में मिल जाएगी, और जब यमुना गंगा में मिलेगी तो बंगाल की खाड़ी में गिरेगी। तो ये बंगाल की खाड़ी में नहीं, वास्तविक रूप में गंगा यमुना की सहायक नदियों की भी सहायक नदियां हैं। चंबल, बनास, कोठारी, काली सिंध, बानगंगा, पार्वती, परवन, बामनी, चाखन, गंभीरी, कुनु, मेज, मानसी, खारी। पर इसमें चंबल याद रखिएगा, चंबल बनास बड़ी नदियों में शामिल है। चंबल बनास बड़ी नदियों में शामिल है। प्रमुख लोक नृत्य है घूमर, चंग, कालबेलिया, जैसलमेर कालबेलिया, तेराताली, चरी, गैर, पनिहारी। तो घूमर और कालबेलिया प्रचलित हैं। प्रमुख मेलों के रूप में बीकानेर में ऊंटों का मेला काफी फेमस है। नागौर में, नागौर में जो मेला बनता है, वो जानवरों का जो चौपाए होते हैं किसानों के लिए जो मददगार होते हैं उनका मेला होता है, बैलों का मेला भी कह सकते हैं। फिर उदयपुर में मेवाड़ फेस्टिवल बहुत प्रसिद्ध है। जयपुर में गांगोर फेस्टिवल प्रसिद्ध है। कालिया देवी फेस्टिवल करौली में प्रसिद्ध है। महावीर जी फेयर करौली में प्रसिद्ध है। समर फेस्टिवल माउंट आबू में, ये सबसे ऊंचा स्थान है गुरु शिखर यहाँ का, माउंट आबू का। समर फेस्टिवल क्योंकि यहाँ पर लोग गर्मी के मौसम में एक तरीके से तपन से बचने के लिए आते हैं। तीज फेस्टिवल जयपुर में काफी प्रचलित है। गोगा जी फेयर त्योहार हैं, ये ये भी काफी ज्यादा प्रसिद्ध हैं। काली तीज बूंदी में, रामदेवरा फेयर जैसलमेर में, मारवाड़ फेस्टिवल जोधपुर में, दशहरा कोटा में, पुष्कर, पुष्कर का जो मेला है अजमेर में, ये नवंबर के समय पुष्कर का मेला लगता है अजमेर में और ये काफी ज्यादा प्रचलित है, ऊंटों के लिए जाना जाता है। कई सारे इसमें फेयर हैं, कई सारे इसमें त्योहार हैं। डांस के रूप में घूमर डांस, घूमर डांस इनका परंपरागत लोक नृत्य है, ये राज्य नृत्य भी है। फिर आप देख सकते हैं कि जो एक तरीके से राजपुताना होता था गैर डांस, फेमस फोक डांस है, perform by Bhil community, Bhil community के द्वारा गैर डांस दर्शाया जाता है। फिर इसी टाइप में कच्ची घोड़ी, ये भी काफी ज्यादा प्रचलित है। यहाँ के होटलों में देखने को मिलता है, कई बार अगर आप यहाँ रुकेंगे बड़े होटलों में तो आपको ये डांस देखने को मिलेंगे। Chari dance, fire dance, it is a very difficult dance to perform, it's carry out by the Banjara community. Terah Tali, this folk dance is perform by Kamada tribes who are traditional snake charmers, snake charmers, Terah Tali. कठपुतली यहाँ का जो famous, it is the old tradition of story from mythology and legend are told through puppets. फिर पबूजी की पा, पबूजी की पच यहाँ पर यह भी प्रसिद्ध है। हैंडीक्राफ्ट्स में टेक्सटाइल, हाथ से बनी हुई चीजें यहाँ बहुत ज्यादा मिलती है। Blue pottery, carpet, handmade jewellery, इसके लिए पर्यटक भी बहुत ज्यादा आते हैं यहाँ पर। वुडन फर्नीचर, राजस्थान क्विट, मोजड़ी, ये जो मोजड़ी खास करके शादी ब्याह में उपयोग की जाती है। फिर मार्बल, यहाँ का राजस्थान का मार्बल, संगमरमर जो है वो बहुत ही प्रचलित है। राजस्थानी पेंटिंग।
जिसमें हम देख सकते हैं कि मिनिएचर पेंटिंग्स है, गेम स्टोन पेंटिंग्स है, पाड पेंटिंग्स है, कजली पेंटिंग्स है, किशनगढ़ पेंटिंग्स है। Bani Thani is an Indian painting in the Kishangarh school of painting. प्रमुख बोलियां मारवाड़ी, अहिरवाटी, मेवाती, हाड़ोती, शेखावटी बोलियां है ये। खनिज के रूप में यहां पर भी अधात्विक खनिज तो है, लेकिन यहाँ धात्विक खनिज भी मिलते हैं। सीसा, जस्ता, मैग्नीज, टंगस्टन, ब्रोनाइट, इस प्रकार के खनिज मिलेंगे। नेशनल पार्क तीन है, रणथंबोर, केवलादेव और सरिस्का। रणथंबोर, केवलादेव और सरिस्का नेशनल पार्क। मरुभूमि नेशनल पार्क, ये राजस्थान का वो नेशनल पार्क है जो पूरी तरह से हम कह सकते हैं कि रेगिस्तानी क्षेत्र मिलता है। मुकंदरा हिल्स नेशनल पार्क, तो शायद पांच नेशनल पार्क हो गए। राष्ट्रीय चंबल वन्य जीव अभयारण्य, ताल छापर वन्य जीव अभयारण्य, रामगढ़ विषधारी अभयारण्य। तो राजस्थान के बारे में थोड़ा सा कल्चरल बहुत बड़ा है राजस्थान। जब भी राजस्थान को पढ़ना पड़ता है इतिहास में भी, तो कल्चरली बहुत रिच स्टेट है, इसलिए इसका कल्चरल सिलेबस बहुत ज्यादा होता है, हिस्टोरिकल सिलेबस बहुत ज्यादा है। जियोग्राफिकल भले ही आपको तैयारी कम पढ़नी पड़ती है, लेकिन हिस्टोरिकल और आर्ट्स के मामले में इसका जो इतिहास है वो बहुत ही बड़ा है। अगली श्रृंखला में हम बात करेंगे बिहार और अन्य राज्य मध्य प्रदेश जो इसी लाइन में हमें मिलेंगे। तो नेक्स्ट क्लास में इंतजार करिएगा भारत दर्शन के अगले राज्य का। सभी को बेस्ट ऑफ लक, बाय।